नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमन और आज इस वीडियो में मैं unboxing करने वाला हूं बोया BY M1 lavalier microphone की। जी हां, आपने इस microphone के बारे में सुना होगा काफ़ी यूट्यूबर से, जो बहुत से यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए यूज़ करते हैं। आपने सुना होगा यूट्यूब वीडियोस में कि वो अपने वीडियोस को रिकॉर्ड करने के लिए इसी microphone का यूज़ करते हैं, बोया BY M1 microphone का। तो आज मैं इसकी करने वाला हूँ unboxing और मैं कुछ ऑडियो सैंपल्स भी आपको दिखाऊंगा इस लावालियर microphone के, कि इस microphone से आप किस टाइप का रिकॉर्ड कर सकते हैं और किस तरह रिकॉर्ड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, लैपटॉप से, कैमरा से, पॉइंट टू शूट कैमरा हो गया आपका, DSLR हो गया, मीन्स किसी भी टाइप के कैमरा से आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पाएंगे बॉक्स में कि ये बहुत छोटा सा बॉक्स है और सिंपल unboxing एक्सपीरियंस होगा आपको इस वीडियो में, because ये इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं किसी स्मार्टफोन की तरह, किसी गैजेट, लैपटॉप, टैबलेट, स्पीकर की तरह। तो बहुत सिंपल सा आपको unboxing एक्सपीरियंस होगा इसमें। और प्लस की बोया BY M1 lavalier microphone आता है काफ़ी लंबे वायर के साथ। तो अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस में वीडियो शूट करना चाहते हैं अपने और साथ ही में पाना चाहते हैं साफ़ ऑडियो या साउंड आपका, तो ये microphone आपके लिए हो सकता है। और जैसा कि आपने बहुत से यूट्यूब वीडियोस में देखा होगा कि ये सबसे फेवरेट और बजट microphone है इस टाइम, जो कि मोस्ट ऑफ जो यूट्यूबर्स है वो यूट्यूब वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ करते हैं। जितने भी आपके पास होंगे डिवाइसेस उस पर काम कर जाएगा, जैसे कि स्मार्टफोन पर, कैमकॉर्डर्स पर, DSLR में, ऑडियो रिकॉर्डर्स में, और साथ में PC में भी वर्क करेगा। PC laptop अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं अपने ऑडियो साउंड के साथ करना चाहते हैं अगर, तो ये आपके लिए भी हो सकता है। तो बस सिंपल सा है ये। तो चलिए ओपन करके देखते हैं इसमें कि आपको साथ में इसके अंदर क्या मिलेगा। तो बस ये इस तरह इस टाइप से, तो ये बस एक पाउच मिल जाएगा फुल लेदर फिनिश के साथ, रेडजिन पाउच भी बोल सकते हैं आप इसे। और कुछ ये नोटिस है फॉर स्मार्टफोन के लिए कि अगर आप स्मार्टफोन में यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें एक स्विच है जो आप स्विच कर सकते हैं अपने डिवाइस के अनुसार। अगर आप कैमरा में यूज़ करना चाहते हैं तो कैमरा तरफ स्विच करना होगा, अगर आप स्मार्टफोन में यूज़ करना चाहते हो तो स्मार्टफोन की तरफ आपको स्लाइड करना होगा। तो बस इसी चीज़ का नोटिस है ये। तो इसे भी करते हैं साइड में। और यह है यूज़र मैनुअल, जो कि साधारण सा कुछ पेजों का यूज़र मैनुअल है। तो इसे एक बार पढ़ लीजिए तो आपको आइडिया आ जाएगा कि किस टाइप से आपको बैटरी इंसर्ट करनी है, किस टाइप से आपका माइक वर्क करेगा, किस टाइप से आप अपनी माइक में क्लिप लगा सकते हैं और समथिंग ऐसा कुछ बहुत कुछ आपको मिल जाएगा इसके अंदर। तो इसे पढ़ना ना भूलें। तो चलिए इसे भी करते हैं साइड में। तो आप देख सकते हैं बोया का ये पाउच है जो आप यूज़ कर सकते हैं अपने microphone को कैरी करने के लिए। अगर आप कहीं भी चाहते हो तो एक पॉकेट में आपके आ जाएगा। काफ़ी handy carry, easy to carry है। बस इस तरह खोल कर, और ये सिलिका जेल भी देते हैं। तो करते हैं साइड में। और जैसे कि आप देख पाएंगे कि ये बहुत ही लंबा वायर है। अप्रॉक्स ये बॉक्स में मेंशन हो शायद 6 मीटर का केबल आता है ये, अप्रॉक्स 6 मीटर। जैसा कि आप देख पाएंगे इसमें कि ये 6 मीटर का केबल के साथ आता है। मीन्स कि अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस में रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आप इजीली कर पाएंगे बिना किसी इशू के। और ये वेलक्रो क्लिप के साथ भी आता है। तो अगर मैं इसे इस तरह कर दूं तो आप देख पाएंगे कि बहुत ही लंबा वायर है इसका, तो अप्रॉक्स 6 मीटर तक जाता है। और ये है जो, तो ये मैं आपको दिखा दूं कि ये एक डिवाइस जैसा कुछ है बीच में, जिसे आप इस तरह अनस्क्रू करके ओपन कर सकते हैं और बैटरी डाल सकते हैं अपनी यहाँ पर। तो ये सिर्फ बैटरी डालने के लिए बैटरी कंपार्टमेंट है इसका, और जिसका यूज़ आप कर सकते हैं इसमें। तो बहुत ही इजी और सिंपल है ये, तो कोई बात नहीं अनस्क्रू करना इसे, तो बस स्क्रू कीजिए। और प्लस आपको ये क्लिप मिल जाएगी अपने बेल्ट क्लिप। तो अगर आप क्लिप करना चाहते हैं अपने microphone को बेल्ट में तो ये आपको इजीली हेल्प करेगा। और ये आपका है microphone लावालियर microphone जो आप देख पाएंगे। तो ये एक यूनिवर्सल लावालियर microphone है, जिसका मतलब कि आप इसे अपने स्मार्टफोन में, टैबलेट में या पीसी लैपटॉप में भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको दिख जाएगी camera on off, off switch और स्मार्टफोन स्विच। तो बस आपको करना ये है कि अगर कैमरा यूज़ करते हैं तो आपको बस ऊपर करना है स्लाइड, तो ये हो जाएगा कैमरे पर। ऑफ करना है तो बीच में, और स्मार्टफोन पे ऑफ में आई, बीच में यानी स्मार्टफोन पे आ जाएगा। ऑफ और स्मार्टफोन भी नीचे हैं और कैमरा ऊपर। तो इसे अपने हिसाब से आप स्विच कर पाएंगे। अगर आपका जैसे आप अगर अपने DSLR camera या किसी भी कैमरा में रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं इस माइक का यूज़ करके, तो आप इसीलिए आपको करना ये होगा कि बस स्विच करें कैमरे की तरफ और ये आपका ऑन हो जाएगा कैमरे के लिए। अगर आप स्मार्टफोन में करते हैं तो बस इसे करिए डाउन, तो ये स्मार्टफोन की तरफ कर दीजिए, तो स्मार्टफोन की तरफ से आप यूज़ कर पाएंगे अपने माइक को। तो चलिए, इसमें आपको मिल जाता है 3.5 mm जैक, जिसका मतलब आप जान ही गए होंगे कि ये एक आप किसी में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आजकल सारे स्मार्टफोन, लैपटॉप, सब कुछ DSLR वगैरह सब में 3.5 mm जैक आता है। तो ये काफ़ी अच्छा है सबके लिए। और इस पाउच में आपको मिल जाएगा एक क्लिप, ये मेटल क्लिप है ये, तो काफ़ी ड्यूरेबल होगी आपके लिए अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ करते हैं तो इसे। और एक सेल मिल जाता है इसमें आपको, बैटरी आप जिसे इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। और ये जैक मिल जाएगा आपको अगर आप अपने microphone को बड़े डिवाइस के साथ यूज़ करना चाहते हैं तो। 3.5 mm इस साइड है और बड़ा जैक है। और आपको इसके साथ पॉलीथीन के अंदर मिल जाएगा, और आपको इसके साथ में मिल जाएगा ये wind screen, foam wind screen, जो आप रिकॉर्डिंग के टाइम जो आने वाली विंड या हवा होगी कुछ भी, तो इसे कर देगा रिड्यूस। तो काफ़ी अच्छा है ये। तो चलिए, बस आपको करना ये होगा कि फोम वाला जो एरिया है इसको आपको इंसर्ट करना है इस तरह। तो देखिए इस टाइप से आप कर देंगे तो आपका माइक हो जाएगा रेडी टू यूज़। और फिर क्लिप जो है आपको यहाँ करनी है इस पर प्लेस, इस टाइप से, इस तरह। तो क्लिप करने के बाद अपना माइक आप देख पाएंगे कि, और ये मेटल क्लिप है तो आपको थोड़ा जल्द स्प्रिंग भी इसकी टाइट है तो प्रेस करना पड़ेगा थोड़ा हैवीली। तो ये आपका माइक हो चुका है रेडी। और इसमें चलिए सेल मैं डाल देता हूँ। तो बस जैसे कि मैंने बताया कि आपको इसे अनस्क्रू करना है इस टाइप से।
और अनस्क्रू करने के बाद ये इस तरह ये आप यूज़ कर लीजिए क्लोथ जो, ताकि आपको सेल वापस निकालने में आसानी हो। और इसी टाइप से प्लस प्लस आइकॉन देख लीजिए और फिर तो इस तरह आप इंसर्ट कर सकते हो। और ध्यान रखिए कि क्लोथ आपका जो अंदर हो तो आपको ये इजी पड़े बाहर निकालने में वापस, अगर आप जब भी निकालना चाहें तो। अदरवाइज़ आप स्क्रू ड्राइवर का भी यूज़ कर सकते हैं निकालने के लिए। तो इसे स्क्रू कर दीजिए और स्क्रू करने के बाद आपका माइक जो हो गया है रेडी। तो बस यही है आपका जो unboxing. आप देख पाएंगे कि ये M1 microphone lavalier Boya M1। तो यही है दोस्तों बोया का BY M1 lavalier microphone का unboxing. तो चलिए मैं आपको इसमें कुछ साउंड सैम्पल्स भी दिखा दूंगा इसके रिकॉर्ड किए। तो जो अगला साउंड आप अब सुनेंगे, तो अभी मैं करंटली यूज़ कर रहा हूँ मोनो microphone, यानी सिंपल सा एक microphone यूज़ कर रहा हूँ अपने कैमरा के साथ। तो अब मैं चेंज करूँगा इसे इस microphone से, और इस microphone की सैंपल जो आप सुन पाएंगे अगले क्लिप में। चलिए दोस्तों मैं करता हूँ स्विच और आप सुन पाएंगे अगला साउंड जो अब इसके बाद आएगा वो इस microphone का, यानी बोया M1 lavalier microphone का। तो चलिए दोस्तों करता हूँ मैं स्किप। तो हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आप सुन पा रहे होंगे ये ऑडियो जो कि है बोया BY M1 lavalier microphone का। जैसा कि आपको आप खुद फ़र्क देख पाएंगे कि दोनों में कितना फ़र्क है ऑडियो क्वालिटी में। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि आपका फ्रेंड भी या आपके फ्रेंड भी इस वीडियो को देखें तो उनके साथ आप शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ कमेंट्स करने हैं इस microphone के बारे में, अगर आपके पास कुछ है कहने के लिए तो आप कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए, और ऐसे ही अगले वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।